Hello guys, welcome to my YouTube channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको शो करूंगी अपना IBPS clerk mains का स्कोर कार्ड। जैसे कि सबको पता है कि कल IBPS clerk mains का एग्जाम है। सो बेसिकली जो मेरा मोटिव है आपको शो करने का अपना स्कोर कार्ड, वो ये है कि जैसे कि आप ये मिस्टेक ना करें जो मैंने की थी। जो मेरा रह गया था ये एग्जाम, वो पॉइंट सिक्स मार्क्स से रह गया था। वैसे तो नेम जो है मेरा वो रिजर्व लिस्ट में है, लेकिन इसके लिए आपको एक साल का वेट करना पड़ता है। सो इससे बेटर है कि आप जॉब लो फाइनल, ठीक है। सो गाइज, मैं आपको बताऊंगी कि मेरा ओवरऑल स्कोर कितना आया, हंड्रेड में से कितना था, हंड्रेड में से कितना था और टू हंड्रेड में से कितना था और सेक्शनल जो है वो कितना था। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो सबसे पहले अगर मैं बताऊं तो मेरा हंड्रेड में से जो स्कोर था वो था forty four point five zero, ये था हंड्रेड में से स्कोर, ठीक है। जो फाइनल आता है वो हंड्रेड में से ही कैलकुलेट होके आता है। सो, अगर मैं ओवरऑल की बताऊं, सो मेरा जो जनरल अवेयरनेस में था, जनरल अवेयरनेस में मेरा आया था थर्टी स्कोर आउट ऑफ फिफ्टी और उसकी जो सेक्शन कट ऑफ गई थी that is ten point five zero. अगर जनरल इंग्लिश की बात करूं, सो मेरा आया था twelve point five zero, section cut off गई थी सेवन और ये जो आया था आपका फोर्टी में से स्कोर आता है, ठीक है। अगर रीजनिंग एबिलिटी की बात करें, सो ये आया था twenty five point seven five मेरा मार्क्स आया था, सेक्शन कट ऑफ गई थी ट्वेल्व और जो ये आता है ये आता है सिक्सटी में से स्कोर, ठीक है। अगर क्वांट की बात करें तो ये आउट ऑफ फिफ्टी है और ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव मेरा स्कोर आया था और जो सेक्शन कट ऑफ थी that is eleven point five zero. So आप देख सकते हैं कि इसमें सेक्शनल कट ऑफ जो है ये कितना जाता है एग्जाम में। गाइस, इसमें एक चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, वो है आपकी एक्यूरेसी। अगर आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है और आपने कम अटेम्प्ट भी किए हैं सो आपका डेफिनेटली सिलेक्शन हो जाएगा। अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि बहुत ही कम किए हैं, मतलब इतना डिसेंट स्कोर, मतलब डिसेंट अटेम्प्ट होना चाहिए आपका, ठीक है। अगर आप वन ट्वेंटी भी अटेम्प्ट करते हैं तो आपकी सिलेक्शन होने के बहुत चांसेस बढ़ जाते हैं अगर आपकी एक्यूरेसी बहुत अच्छी है। और बाकी आपके पेपर पे डिपेंड करता है कि आपका पेपर का लेवल कैसा आया था। अगर टफ है तो ऑब्वियसली आपके अटेम्प्ट कम होंगे, अगर इजी है पेपर तो थोड़े ज़्यादा होंगे, लेकिन दोनों केस में आपको एक्यूरेसी का अपना ध्यान रखना है। अगर मैं जनरल अवेयरनेस की बात करूँ तो इसमें आपको ध्यान रखना है अपनी एक्यूरेसी का, इतने ही क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिएगा जितने आपको अच्छे से आते हैं, ठीक है। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने फोर्टी जो है क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे जनरल अवेयरनेस में और मेरे जो मार्क्स आए हैं वो थर्टी स्कोर आया है। तो मतलब कि एक्यूरेसी जो है मेरी सही थी इसके अंदर और डिसेंट स्कोर आया है, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं आया, बहुत कम भी नहीं आया। Guys, so last three month का जो है करंट अफेयर है वो अच्छे से रिवाइज़ कीजिएगा, जैसे आपका जैन हो गया, फेब हो गया और दिसंबर, इन तीनों मंथ का करंट अफेयर अच्छे से रिवाइज़ कीजिएगा जो भी आप साइट को प्रेफर करते हो वहाँ से। और अभी कोई भी नई चीज़ मतलब नई साइट नहीं उठाइएगा कि वहाँ से आपको मतलब क्वेश्चंस न्यू न्यू दिखेंगे, सो उससे आपका क्या होगा, आप डीमोटिवेट होंगे कि हमने तो ये पढ़ा ही नहीं है।
सो गाइस, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए यही है कि आप जितना भी मतलब अटेम्प्ट करोगे उसे एक्यूरेट अटेम्प्ट करो, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, क्योंकि अगर एक्यूरेसी बहुत बेकार होगी ना सो डेफिनेटली आपका होते होते भी रुक जाएगा। अगर इंग्लिश की बात करें सो इंग्लिश में जो मैंने किया था बस वो रीडिंग ही की थी, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं किया। सो ज़्यादा अच्छा स्कोर भी नहीं है मेरा इंग्लिश में। सो ये गलती आप मत कीजिएगा। और इंग्लिश में वैसे तो वहाँ पर आपको सेक्शनल टाइम मिलेगा, सो अच्छे से क्वेश्चन को पढ़िएगा और तभी आंसर कीजिएगा, ठीक है। और अगर हम बात करें रीजनिंग एबिलिटी की, सो रीजनिंग एबिलिटी में सही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बहुत टफ नहीं पूछे जाते। इसका लेवल जो है वो मॉडरेट होता है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता। इसमें आपको बस अपनी एक्यूरेसी का ध्यान रखना है। अगर क्वांट की बात करें, क्वांट में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे जब मैंने ये एग्जाम दिया था, सो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन अरिथमेटिक के पूछे गए थे और जो क्वेश्चन का लेवल था वो प्री लेवल था, मतलब आप अच्छे से स्कोर कर सकते हो अगर आपका मतलब अरिथमेटिक पोर्शन जो है अच्छा है। सो डेफिनेटली आपके लिए ये जो क्वांट सेक्शन है वो ईजी होगा, आप अच्छा स्कोर ला सकते हो क्वांट सेक्शन के अंदर। सो गाइस, अपने सजेशन भी ज़रूर बताइएगा कि क्या मेरे होने के चांसेस है रिजर्व लिस्ट में, जो इसका रिजल्ट आने वाला है थर्टी फर्स्ट मार्च को इसका रिजल्ट आने वाला है। एंड आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye and all the best for your IBPS clerk mains exam.
And press the bell icon. Never miss an update.